Hello, good afternoon everybody. Welcome to CURIOUSMINDS. आज का जो हमारा टॉपिक है वो पोइट्री से है, क्लास नाइन की TULIP SERIES से। जो आज का टॉपिक है उसका नाम है NoMenAreForeign by James Kirkup। ठीक है, तो ये एक पोएम है और पोएम को समझने के लिए हमें उसके डीपर मीनिंग का मतलब पता होना चाहिए। ठीक है, तो हम स्टार्ट करते हैं पोएम के साथ। बेसिकली ये जो पोएम है इसका जनरल एक्सप्लेनेशन ये है कि ये पोएम हम आपको ब्रदरहुड के बारे में बताती है। ठीक है, आ, मतलब जैसे कि हमें एक दूसरे के साथ भेदभाव नहीं करना चाहिए, हम एक ही रेस के हैं, ह्यूमैनिटी सेक। ठीक है, ह्यूमैनिटी के लिए बस यही सिखाती है कि हम लोग सब एक से हैं, हम लोग एक जैसे सांस लेते हैं, एक जैसे रोते हैं, तो हमें caste, creed, colour, gender, religion इन सब पे डिफ्रेंशिएट नहीं करना चाहिए अपने आप को। ठीक है, तो हम स्टार्ट करते हैं फर्स्ट पैराग्राफ से। तो मैं पहले फर्स्ट पैराग्राफ रीड करूँगी और फिर मैं आपको समझाऊँगी। ठीक है, तो remember no men are strange, no country is foreign. Beneath all uniforms a single body breathes. Like ours, the land our brothers walk upon is earth like this, in which we all shall lie. ये हमारा फर्स्ट पैराग्राफ है और इसका ये मतलब होता है कि कोई भी आदमी, नो मैन आर स्ट्रेंज, कोई भी आदमी अजीब नहीं है, कोई भी आदमी फॉरेनर नहीं है। ठीक है, तो बेसिकली वो क्या करता है, वो कहता है कोई कंट्री भी फॉरेन नहीं है। इसका क्या मतलब है कि वो बॉर्डर्स नहीं चाहता है अर्थ पे। ठीक है, क्योंकि हर एक कंट्री के अपने बॉर्डर्स होते हैं। ठीक है, तो वो कहता है कि अगर कंट्री के बॉर्डर्स नहीं होंगे तो कोई कंट्री भी फॉरेन नहीं होगी। ठीक है, तो जो दूसरी कंट्री है उन्हें अपनी लैंड की तरह सोचना है। ठीक है, जहाँ पे हर बंदा फ्रीली मूव कर सके। वो ये कहता है कि जो इंटायर अर्थ है, जितने भी लोग हम सब रहते हैं, हम एक ही रेस को बिलोंग करते हैं। ठीक है, वो ये कहते हैं कि जो भी हम यूनिफॉर्म्स पहनते हैं, जो जैसे सोल्जर्स पहनते हैं जो हमारी कंट्री से लड़ते हैं, या जो दूसरी कंट्री के सोल्जर्स पहनते हैं, ठीक है, वो अंदर से सारे सेम ही हैं। अंदर से हम सब ह्यूमंस हैं, ह्यूमन बीइंग्स हम सब सेम हैं। ठीक है, भगवान ने हमें एक ही तरीके का बनाया है, हम एक ही तरीके से सांस लेते हैं। ठीक है, तो बेसिकली ये कहता है कि जितने भी सोल्जर्स हैं वो हमारे ब्रदर्स की तरह हैं और हम सब एक ही अर्थ पे चलते हैं, अपनी मदर अर्थ पे चलते हैं, और जब मरेंगे तो एक ही अर्थ में मर के हम वहीं पे लाई करेंगे। तो बेसिकली जो हमारा फर्स्ट पैराग्राफ है वो ये कहता है कि कोई भी मैन जो है वो अलग नहीं है, कोई कंट्री अलग नहीं है, जो यूनिफॉर्म्स के अंडर जो लोग हैं, जो सोल्जर्स के यूनिफॉर्म के अंडर जो लोग हैं वो सारे सेम हैं, ठीक है। जो हमारे ब्रदर्स हैं वो जब लड़ते हैं तो हमारी तरह ही लड़ते हैं और फिर जब मर जाते हैं तो वो वापस फिर अर्थ में ही विलीन हो जाते हैं, जैसे कि हम हो जाते हैं। तो वो बेसिकली क्या कर रहा है, डिफरेंस मिटाने की कोशिश कर रहा है जेम्स किर्कप इस पोएम में। सेकेंड स्टैंजा है कि they too aware of sun and air water air and water are fed by peaceful harvests by war's long winter starved. Their hands are ours and in their lines we read a labour not different from our own. देखिए, ये यहाँ पे जो दे है, दे वो लोग हैं जो दूसरी कंट्री को बिलोंग करते हैं, जिनको हम फॉरेनर्स बोलते हैं, ठीक है, जिनके अगेंस्ट हम मतलब हम उन्हें कहते हैं। तो पोएट ये कह रहा है कि नेचर ने हम सबको सेम ही चीज़ दी है, ठीक है। मतलब इसका क्या कहने का मतलब है कि उनके पास भी जैसे सन है, जो एयर है, जो वाटर है, वो सब सेम है। नेचर ने जो हमें खाना प्रोवाइड किया हुआ है, हार्वेस्ट प्रोवाइड किया है, फार्मिंग जो है, वो सब सेम है, ठीक है। ये आगे, इसके आगे ये कहते हैं कि जैसे वॉर के टाइम या जब विंटर बहुत ज़्यादा हो जाती है तो जब भुखमरी सी पड़ती है तो वहाँ फॉरेन कंट्री में भी वैसी ही पड़ती है जैसे हमारे यहाँ पे पड़ती है, ठीक है। तो वो कहते हैं कि उनके जो हाथ हैं वो भी हमारे जैसे हैं, वो भी उतना ही काम करते हैं जितना हम करते हैं। तो बेसिकली वो इस पैराग्राफ में भी आपको वही बता रहा है कि उनमें और हम में कोई डिफरेंस नहीं है, चाहे हम डिफरेंट कंट्रीज़ को बिलोंग कर सकते हैं, ठीक है, जैसे वो काम करते हैं वैसे ही हम काम करते हैं। अब चलते हैं हम तीसरे पैराग्राफ पे। Remember they have eyes like ours that wake or sleep and strength that can be won by love. In every land is common life that all can recognize and understand. तो पोएट जो जेम्स किर्कप हैं वो क्या कहते हैं, वो वो हमें कुछ याद दिलाना चाहते हैं। वो ये याद दिलाना चाहते हैं कि हमें ये चीज़ दिमाग में रखनी चाहिए कि जब हम दूसरों के बारे में, दूसरे कंट्री के बारे में सोचते हैं, जब हम उन्हें अपने एनिमीज़ की तरह सोचते हैं, तो हमें ये सोचना चाहिए कि उनको भी भगवान ने हमारी ही तरह अपीयरेंस दी है, वो भी हमारी ही तरह दिखते हैं, उनके पास हमारी ही तरह आइज़ हैं जो उठती हैं, जब उन्होंने उठना होता है तो वो खुल जाती हैं, जब सोना होता है तो बंद होती हैं, हमारा भी वैसे ही होता है, ठीक है।
तो उनको भी स्ट्रेंथ दी है कि वो प्यार से ही जीत जाएं। तो वो ये कहना चाहता है कि हर एक कंट्री में एक कॉमन थिंग है, वो है लाइफ। लाइफ मीन्स जो भी चीज़ें सब लिविंग हैं, ठीक है। तो हम लोग ये जानते हैं कि हम सब कंट्रीज़ जो डिफरेंट कंट्रीज़ हैं सब में सेम चीज़ है। तो अगर हम यही चीज़ समझ जाएं तो हम में कोई फ़ाइट ना हो, कोई वॉर ना हो, ठीक है। फिर जो हमारा स्टैंजा फोर है उसमें फिर से वही आता है कि let us remember whenever we are told to hate our brothers, it is ourselves that we shall dispossess, betray, condemn. Remember we who take arms against each other. ठीक है। तो पोएट इसमें क्या कह रहे हैं कि जब हमें बोला जाता है दूसरे किसी और कंट्री के पर्सन को हेट करने के लिए, ठीक है, उसे अपना एनिमी सोचने के लिए, तो जब हम किसी को भी सोचते हैं कि वो हमारा एनिमी है तो बेसिकली हम अपने आप को ही डिप्राइव कर रहे हैं, वो हमारे ब्रदर जैसे ही हैं, ठीक है। तो हमें ऐसी नेगेटिविटी में नहीं आना चाहिए, हमें किसी को भी अपना एनिमी नहीं मानना है, ठीक है, क्योंकि जब लड़ाई होती है तो दोनों पार्टीज़ को लॉस होता है, ठीक है, क्योंकि वॉर जो है वो किसी के भी फेवर में नहीं है। तो वो कहते हैं कि जब भी हम किसी के अगेंस्ट, जब भी हम वेपन उठाते हैं तो हमें एक चीज़ याद रखनी चाहिए। अब वो चीज़ क्या है वो स्टैंजा फाइव में एक्सप्लेन करते हैं, जो कि हमारा लास्ट स्टैंजा भी है। It is the human earth that we defile, our hells of fire and dust outrage the innocence of air that is everywhere our own. Remember, no men are foreign and no country strange. तो ये कहते हैं कि अभी एक चीज़ है जो हमें याद रखनी है जब भी हम किसी के अगेंस्ट कोई वेपन उठाते हैं, वो क्या है कि जब हम किसी के अगेंस्ट लड़ते हैं तो हम अर्थ को डर्टी बनाते हैं, क्योंकि हम लोगों को मारते हैं और जो उनकी बॉडीज़ हैं वो अर्थ में गिर जाती हैं, ठीक है। वॉर के साथ बहुत ब्लड शेड होता है, फायर होती है, डेथ होती है बहुत ज़्यादा। तो वो क्या करती है, अर्थ को इम्प्योर कराती है। वो जो फायर है वो बेसिकली जो स्मोक आती है, वो जो डस्ट है, वो हमारी जो हवा है उसे डर्टी कर लेती है, ठीक है। जो इनोसेंस ऑफ एयर है उसे डर्टी कर लेती है, उसकी प्योरिटी को ख़राब कर देती है। तो बेसिकली इस पूरी पोएम से जो पोइट हमें जो मैसेज देना चाहते हैं वो ये है कि हमें वॉर में नहीं पड़ना है, we don't have to indulge in war. तो इसीलिए वो जो लास्ट लाइन है वो फिर से फर्स्ट लाइन को लिखते हैं, लेकिन रिवर्स में लिखते हैं, क्योंकि उन्होंने जो फर्स्ट लाइन लिखी है वो क्या लिखी है, remember no men are strange, no country is foreign. तो अभी वो फिर से वही लिखते हैं, remember no men are foreign, no country strange, ठीक है। तो ये थी हमारी पोएम। I am hoping कि आपको ये पोएम समझ आई हो, ठीक है। इसके बाद आती है हमारी ग्लॉसरी।
जो हमारा पहला वर्ड है डिस्पोसेस, फिर है betray, condemn, defile, outrage the innocence of. यह ग्लॉसरी इसीलिए पढ़ाई जाती है कि आपकी प्रोनाउंसिएशन बेटर हो, आप पोएम भी साथ में बोल सकते हैं। तो ये था हमारी पोएम का एंड। इसके बाद जो क्वेश्चंस हैं वो आपके एक्सप्लेनेशन से निकल जाएंगे, तो आप कोशिश करिए वो खुद लिखने की। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ Like करें, Share करें और Subscribe करें। Stay home, staysafe, studyhard. Thank you.